कोतवाली बजार सिर्छ छोटे महावीर मंदर का तिहा असे गॉंडवाना काल से जोड़ा हुआ है मंदर में विराजमान हनुमान जी की छवी देखने और पूचन अर्चन करने शहर ही नहीं बलकि दूर दूर से श्रधालू यहां आते हैं शनिवार और मंगलवार को मंदर में हनुमान जी का विशेश पूचन किया जाता है छोटे महावीर का मंदर प्राचीन काल से ही भक्तों की आस्था का प्रमुख केद्र है संसकाय धानी जबलपुर के लोगों के मन में बचरंग बली के प्रती अटूट शबधा और विश्वास ऐसे में हर्षनिवार और मंगलवार को बचरंग बली के मंदिरों में शधालूं का तादा लगा रहता है शहर के प्राचीन मंदिरों में कोटवाली बजार सराफा बजार में स्थित छोटे महावीर का मंदिर भी श्रधालों की आस्था का प्रमुखेंदर है बता दें कि इस मंदिर का इतिहास गौण कालीन है मंदिर के पुजारी और श्रधालों की माने तो मंदिर का तिहास रानी दुर्गावती के श्वासनकाल से भी पहले का है वर्तमान में जहां शहर का मुखे बजार है वहां कभी जंगल हुआ करता था और तभी से हनुवान जी महराज यहां छोटे महावीर के नाम से विराजमान है यही गोडवाना काली ने रानी दुर्गावती के टाइम का जब यहां पे शहर नहीं था टोटल जंगल था तब यहां पे भगवान विराजित हुए दिश्वान जी के दर्शन करने आते हैं सरापा चोक के पास चोटे महावीर का मंदिर बहुत प्राचिन है और हम तो 25 साल से आ रहे हैं और जो भी मनोकामना यहां पूरी हो जाती है यह काफी प्राचिन मंदर है और यह गोडवाना शासनकाल पे जो था उसमें और उसमें से यहां पर इस्थान बना हुए है और पुरानी एक खोटो पंडी जी ने भी हम लोगों को प्रदान करी थी जिस समय थी हर्मानी महराज का इस्थान और यहां पीछे जो गुमिंद वरल्लप जी भागवान शुटादे किस्टे का मंदर है वो स्थान पर दर्सन होता है और यहां पर मैंने बना की थी यहां पर्सन लगाई थी तो मेरा बेटा भी आस्थेलिया मेलमोर सहर में गया हुआ है पढ़ने के लिए मंदर के पुचारी विजटिवारी ने बताया कि उनके पूरवच कई पीडियों से मंदर में छोटे महावीर की सेवा कर रही है मंदर में हलमान जी छोटे महावीर के रूप में भक्तों को दर्शन देते हैं और उनकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं तेरा द्वारा